जाओ दो चौकीदार जाओ। ये मेरा काम था आपको बताना बता। दो दिन के अंदर हाजिर हो अन्यथा कुर्की की जाएगी।
Bihar में अपराध और अपराधी दोनों बेलगाम हो चुके हैं और इस पर लगाम कसने के लिए पुलिस ने एक नया तरीका निकाला है। पुलिस अपराधियों के घर पर पहुंचेगी, दरवाजा खटखटाएगी, डुगडुगी बजाएगी और दो दिनों के अंदर अगर अपराधी हाजिरी नहीं लगाते हैं तो उनके घर की कुर्की जब्त की जाएगी। यहाँ तक कि घर पर बुलडोजर भी चलवाया जाएगा। यूपी मॉडल फिलहाल Bihar में सुपर हिट हो रहा है। Bihar Police ने अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए ये नया तरीका निकाला है। दरअसल Bihar के मधुबनी जिले में कांग्रेस नेता के बेटे को गोली मारने का मामला सामने आया था, जिसके बाद आरोपी फरार बताए गए थे। अब आरोपियों के घर पर पुलिस ने इश्तेहार चिपकाया है। इसमें सातों अपराधियों को दो दिनों के भीतर थाने में न्यायालय में हाजिर होने के लिए कहा गया है और ऐसा नहीं होने पर उनके घर की कुर्की जब्त की जाएगी। Bihar के मधुबनी में एक कांग्रेस नेता के पुत्र समेत चार लोगों के ऊपर गोली चलाई गई थी और इस मामले में पुलिस ने सख्ती दिखाते हुए सात अपराधियों के घर पर इश्तेहार चिपकाया है। घटना बासोपट्टी थाना क्षेत्र के सीरियापुर गांव की बताई जा रही है। इसी गांव के रहने वाले कांग्रेस नेता हिमांशु कुमार के पुत्र राहुल कुमार और अन्य को गोली मारी गई थी। इस मामले में फिलहाल सभी आरोपी फरार हैं और अब पुलिस ने आरोपियों के घर पर रविवार को इश्तेहार चिपका दिया है। बता दें कि पिछले हफ्ते Bihar के मधुबनी में कांग्रेस नेता हिमांशु कुमार के बेटे समेत चार लोगों को अपराधियों ने गोली मारी थी, जिसमें वो लोग बुरी तरीके से घायल हो गए थे। सभी घायलों का इलाज फिलहाल अस्पताल में किया जा रहा है, जहां तीन लोगों को रेफर भी कर दिया गया है। इस घटना के बाद पूरे मधुबनी में दहशत का माहौल है। इस पूरी घटना में अब तक की जानकारी मिली है कि धान अधिप्राप्ति को लेकर के हिमांशु कुमार लगातार आवाज उठा रहे थे, उन्हें धमकी मिल रही थी, जिसकी शिकायत उन्होंने पुलिस में की थी। जानकारी के अनुसार सभी युवक आम के बगीचे से घर लौट रहे थे और इसी दौरान घात लगाए अपराधियों ने फायरिंग करनी शुरू कर दी, जिसमें चार लोगों को गोली लग गई। आवाज सुनकर परिजन दौड़े हुए उनके पास पहुंचे, लेकिन तब तक अपराधी फरार हो चुके थे और अब पुलिस उनको हिरासत में लेने के लिए जुट चुकी है।